नमस्कार, मैं अभयराज और आप देख रहे हैं VK NEWS. अफगानिस्तान पर तालिबानियों के कब्जे के बाद कुछ समुदाय विशेष के लोग खुलकर अपना समर्थन इस कट्टरपंथी समूह को देने में जुट गए हैं। ऐसे में कुछ वो लोग भी हैं जो काबुल पर तालिबानियों की फतेह के बाद से भारत में पाकिस्तान का झंडा फहराने में लगे हुए हैं। और ऐसे ही सपने देखने वाले एक 23 साल के सलीम कुरैशी को बिहार पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। सलीम के फोन से पुलिस को आपत्तिजनक वीडियोस मिली हैं। आपको बता दें कि गोपालगंज के फुलवरिया थाने के कोयला देवा गांव निवासी ताज मोहम्मद के बेटे सलीम कुरैशी पर यह कार्रवाई फेसबुक अकाउंट पर विवादित वीडियो शेयर किए जाने के बाद हुई है। आरोपी के खिलाफ आईपीसी की धारा 124 ए, एक सौ तिरपन ए, एक सौ तिरपन बी तथा आईटी एक्ट की धारा 69 के तहत मामला दर्ज किया गया है। आरोपी युवक से पूछताछ करने के बाद पुलिस ने सोमवार को उसे न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। इस वीडियो में इस्लामिक लिबास पहना एक व्यक्ति दोनों हाथों में राइफल लेकर कहता हुआ सुनाई पड़ रहा है कि सुबह तक दिल्ली में पाकिस्तान का झंडा फहरा देंगे। इसके अलावा मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस वीडियो में कई लोगों की आवाजें भी सुनाई पड़ रही हैं, जिसमें पाकिस्तान के तमाम मजहबी जमात के लोग कह रहे हैं कि सियासत की दफा आवाज नहीं जिहाद है। लाहौर के कराची तक बच्चा बच्चा जिहाद के लिए तैयार है। इस वीडियो में मोदी सरकार को बंदूक दिखाकर चुनौती देते हुए आपत्तिजनक बातें भी कही गई हैं। जानकारी के मुताबिक सलीम कुरैशी द्वारा शेयर की गई इस वीडियो को देखने के बाद कोयला देवा गांव में ग्रामीण गुस्सा गए हैं। वहीं दूसरी ओर विवादित वीडियो के वायरल होने की सूचना पाने पर 5 सितंबर को रात फुलवरिया थाना अध्यक्ष अशोक कुमार ने पुलिस बल के साथ कोयला देवा गांव में छापेमारी कर वीडियो अपलोड करने वाले आरोपी सलीम कुरैशी को गिरफ्तार कर लिया। तो देखा आपने, जहां एक तरफ तालिबान काबुल में दहशत फैला रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ उनकी विचारधारा पर चलते हुए कुछ लोग हमारे यहां पर सोशल मीडिया के जरिए हिंसा फैलाने की कोशिश में जुटे हुए हैं, लोगों को भड़काने की कोशिश में जुटे हुए हैं। लेकिन वो शायद ये भूल गए हैं कि भारत के अंदर ऐसा होने वाला नहीं है। भारत के अंदर जिस तरह की सरकार है और जिस तरह का यहाँ पे पुलिस प्रशासन है, वो ऐसे देश विरोधियों को इस देश के अंदर पनपने नहीं देगी। इस खबर पर अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और देखते रहें VK NEWS. धन्यवाद।